सभी की घर में छोटे बच्चे होते हैं और सभी चाहते हैं कि उनके घर के जो छोटे बच्चे हैं शारे रिक और मांसिक रूप से वह मजबूत बने तो आज हम आपको 6 है ऐसी हेल्दी डाइट बताने वाले हैं जिनने दे कर आप अपने घर के बच्चों को भी हकतवर सारे और मांसिक रूप से बना सकते हैं तो आज का नॉलेज शुरू करते हैं हेल्थ एक्सपर्ट्स कहते हैं कि बच्चों की सहत उनकी डाइट पर निरपर रहती है तो छोटे बच्चों के लिए रोजाना, विटामिन्स, मिनरल्स, फेट और प्रोटीन की संतुलित मातरग में स सारे रिवेकास होता है, हेल्थ एक्सपर्ट्स कहते हैं जो बच्च कमजोर है उसकी डाइट में घी, मखन, दाल, दूद, केला, शकरकन, समेथ, हरी सब्चियां चरूर शामिल करना चाहिए, तो कौन से वो 6 चीज़े हैं जो आपको अपने छोटे बच्चों को देना चाहि दूसरी डाइट है दाल का सेवन, दाल प्रोटीन का सबसे बहतिनी स्रोत है, दाल के पानी में भी प्रोटीन की परयापत मातरा होती है, अगर आपका बच्चा कमजोर है उसका बजन बढ़ाने के लिए उसे आप नियमित रूप से दाल का पानी भी दे सकते हैं, तीसरी डा गी या मक्कन फैट से भरपूर है, इसका बच्चों को नियमित रूप से सेवन जरूर कराना चाहिए, घी और मक्कन का सेवन, दाल आतवा रोटी के साथ देना बहुत फायदमन्द होता है, पांच भी बहतिन डाइटर है कि अंडा और आलू, आलू में कार्वाहड़िट औ और अंडे में परयापत मातरा में प्रोटीन होता है, जैसे कमजोर बच्चे का बजन बढ़ाने में काफी फायदमन्द साबित होता है, छटवी डाइट और काफी अच्छी डाइट है, मलाई वाला दूद, मलाई वाले दूद में परयापत मातरा में वसा पाया जाता है, और जो कि बच्चों का बजर बढ़ाने के लिए काफी फायदेमंद होता है। अगर आपका बच्चा दूद पीने से मना करता है तो आप उसे शेक या फिर चॉकलेट पाउडर मिक्स करके भी इससे पिलाने की कोशिश कर सकते हैं। इससे भी 6 डाइट से दी आपको पसद आई तो वीडियो को लाइक कीजेगा जाद से लोगों को शेयर कीजेगा। मिलते हैं नेक्स वीडियो में आज की नॉलिज में इतना ही। थैंक्स फॉर वाचिंग बाबाए।